अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और आज हम बात करेंगे ginger के बारे में, क्योंकि ginger जो है वो एक ऐसा फूड है जो कि विंटर में स्पेसिफ़िकली बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और उसकी वजह ये है क्योंकि ginger जो है वो आपको बचाता है फ्लू से, आपकी इम्यूनिटी को करता है बूस्ट और आपको प्रोवाइड करता है एंटी ऑक्सीडेंट्स जो कि आपकी बॉडी में ऑक्सीडेशन प्रोसेस को जो है वो ब्लॉक करती हैं या उससे प्रोड्यूस होने वाले फ्री रेडिकल्स को जो है वो बाउंड करती हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ginger जो है वो आ, उसमें क्या क्या पाया जाता है। ginger जो है आपके पास रिच होता है विटामिन सी में, मैग्नीशियम में, पोटाशियम में, जो कि प्रोवाइड करता है आपको मल्टीपल health benefits. सबसे पहले तो बात करते हैं पेन रिलीफ में। पेन रिलीफ जो विंटर में जो है वो ख़ास करके होती है क्योंकि विंटर में जो है वो आपको जॉइंट पेन रहती है, आपके टूथ में पेन रहती है, आपको फ्लू रहता है, आपके गले में, आपके नोज़ में जो है वो सोजिश रहती है। इस वजह से जो है ginger जो है वो काम करता है पेन रिलीफ के तौर पे। वो किस तरह से, क्योंकि फ्रेश ginger में हो पाया जाता है जिंजरोल जो कि एक एक्टिव और बायोकेमिकल <clears throat> कंपाउंड है, फाइटोकेमिकल जो कि ginger में पाया जाता है और रिड्यूस करता है इन्फ्लामेटरी एंजाइम्स को आपकी बॉडी में। जब आपकी बॉडी में इन्फ्लामेटरी एंजाइम्स जो हैं वो उनकी अमाउंट डिक्रीज़ होती है तो उससे क्या होता है कि आपको पेन रिलीफ मिलता है। Specifically it is also help to reduce periodcramps during your menstrual cycle. इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कि ड्राई ginger में भी ऐसे एंटी इन्फ्लामेटरी कंपाउंड्स पाए जाते हैं जो कि जिंजरोल को चेंज कर देता है, लेकिन जब हम उसको हीट करते हैं तो उसके जो भी कंपाउंड हैं वो इफ़ेक्टिवली बॉडी में एक्ट करते हैं बाय हीटिंग, अगर आप जो है वो फ्रेश ginger का भी इस्तेमाल नहीं करते। उसके बाद हम बात करते हैं कि किस तरह से ginger जो है वो इम्प्रूव करता है आपके ब्लड शुगर लेवल्स को। ginger जो है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि ginger में जो है वो active biochemic bio anti inflammatory compounds पाए जाते हैं जो कि हेल्प करते हैं आपकी बॉडी में एंजाइम की ब्रेक डाउन को, जो कि स्पेसिफिकली रिलेटेड टू कार्बोहाइड्रेट्स। तो जब आपकी बॉडी में ब्रेक डाउन ऑफ कार्बोहाइड्रेट का प्रोसेस स्लो हो जाता है तो उससे क्या होता है कि आपकी बॉडी में हेल्प करता है ग्लूकोज़ या शुगर के मेटाबॉलिज्म को, जो कि आपकी बॉडी में टाइप टू डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें, काफ़ी स्टडीज़ में भी देखा गया है कि टाइप टू डायबिटीज़ जो है वो उसमें जो है इनफ इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं होती, which is the key ensuring glucose circulates throughout the body and does not accumulate in the bloodstream. Ginger जो है वो आपको हेल्प करता है, रेगुलेट करता है आपकी बॉडी में इंसुलिन को और इनकरेज करता है आपके मसल्स को to absorb glucose without requiring your extra. यानी कि इंसुलिन आपके पास क्या काम करती है, आपके मसल्स में ग्लूकोज के अपटेक को जो है वो बढ़ाती है। लेकिन ginger का अगर इस्तेमाल आप अपनी लाइफ में डेली करते हैं रूटीन में, तो ginger क्या करती है, आपके मसल्स की एबिलिटी बढ़ा देती है टू एक्ट और effective act towards your glucose. इससे जो है आपकी बॉडी में इंसुलिन की रिक्वायरमेंट जो है वो as compare to those who do did not take ginger in daily routine, तो आपकी आपके जो सेल्स हैं एज़ कंपेयर टू दोज जो डेली रूटीन में ginger का इस्तेमाल नहीं कर रहे वो ज़्यादा एक्टिव होंगे। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि ginger जो है वो हेल्प करता है आपको, लोअर करता है कोलेस्ट्रॉल को। ginger जो है वो किस तरह से आपकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल को लो करता है, क्योंकि वो जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है या लिपोप्रोटीन या लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन जिसको हम एलडीएल कहते हैं, उसको जो है आपकी बॉडी में रिड्यूस कर देता है, फ्लश आउट करवा देता है, उसके एक्सक्रीशन को जो है वो बढ़ा देता है आपकी बॉडी में और उसकी स्टोरेज को जो है वो बैन करता है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो ginger जो है वो आपको हेल्प करता है इनहिबिट करने में बैक्टीरिया को, क्योंकि ड्यूरिंग विंटर आपके पास बहुत सारी बैक्टीरियल डिजीज़ भी आती हैं और ginger जो है उसमें जो कंपाउंड पाया जाता है जिंजरोल, वो एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटीज़ भी रखता है अपने पास या एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ भी रखता है जो कि इफ़ेक्ट करती हैं आपकी बॉडी में as a anti micro as a anti bacterial properties. इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं कि आपने जो है वो ginger को किस तरह से अपने डाइट में इस्तेमाल करना है, तो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन ये है कि आप विंटर में ginger tea या क्लोव टी का इस्तेमाल करें, जिसका मैंने अपनी वीडियो पे एक डिटेल्ड ज़िक्र किया है अपने चैनल पे और मैंने उसमें बताया है कंपैरेटिवली कि किस तरह से ginger और क्लोव यानी कि आपके पास लौंग मिल के इफ़ेक्टिवली आपकी बॉडी में मेंटेन करते हैं आपके बहुत सारे बॉडी प्रोसेसेस को। इसके अलावा ginger में पाया जाता है ऐसे एंटी, अगेन मैं वही बात कर रही हूँ, ऐसे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं ginger में जो आपकी बॉडी में बाउंड करते हैं फ्री रेडिकल्स को जो कि प्रोड्यूस आते हैं आपके पास एक्स्ट्रा कार्सिनोजेनिक एक्टिविटी से, या ginger आपके सेल में इंक्रीज़ कर देता है उनकी इफ़ेक्टिवनेस को टू डिटेक्ट कार्सिनोजेनिक या डिफेक्टेड सेल जो कि प्रोड्यूस होते हैं आपके माइटोसिस या मियोसिस के दौरान जो आपके जितने भी सेल डिफेक्टेड सेल प्रोड्यूस होते हैं उनकी रिकॉग्निशन को इन्हांस कर देता है और वो जो है बॉडी को, बॉडी के उस सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है जिससे वो सेल्स जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो बस ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने डिटेल में बात की है कि किस तरह से आप ginger को जो है वो अपनी डेली रूटीन में इस्तेमाल करें। आप उसकी कहवा बना लें, आप उसकी ginger tea बना लें, again it's up to you या आप उसको किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ginger tea बेस्ट है क्योंकि सर्दियों में जो है वो आपको कोई किसी गर्म कहवे की भी ज़रूरत होती है, तो बजाय आप के आप किसी भी किस्म की टी का इस्तेमाल करें जो कि रिच होती है शुगर में, आपके पास कैफ़ीन में और इसके साथ साथ उसका बैड इफ़ेक्ट होता है आपकी बॉडी पे। तो आपको चाहिए कि आप अपनी बॉडी को शिफ्ट करें टुवर्ड्स हेल्दी ड्रिंक्स। तो आप अपनी डाइट में ginger tea का इस्तेमाल करें और इन तमाम health benefits से जो है वो इस्तिफ़ादा हासिल करें। तो बस आज के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।